How to fix Samsung M31 camera app not opening problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने सैमसंग के डिवाइस पे camera app not opening problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपकी कैमरा ऐप काम नहीं कर रहा है, कैमरा ऐप में प्रॉब्लम है, ठीक है, कैमरा, कैमरा जो ऐप है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कैसे आपको सॉल्व करना है ये प्रॉब्लम। कई बार दोस्तों क्या होता है, हमारा जो कैमरा है उसमें बग आ जाते हैं, किसी तरह का प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जिसके वजह से यहाँ पे आपका कैमरा ऐप काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आपको कंप्लीट सॉल्यूशन देखना है, वीडियो को अंत तक देखना है, जो भी सॉल्यूशन बताने वाला हूँ उसको फॉलो करना है, प्रॉब्लम को फिक्स करना है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो ऐप है उसको हम अपडेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते वो हम चेक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे कैसे चेक करेंगे, हम प्ले स्टोर में जाएंगे और टाइप करेंगे यहाँ पे सैमसंग कैमरा, ठीक है, सैमसंग कैमरा करके हम सर्च करेंगे। तो ये जो ऐप है दोस्तों यहाँ पे अगर मिल जाए तो ठीक है, अगर नहीं मिलते तो दोस्तों हमें अपडेट का ऑप्शन भी नहीं मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर तो ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे भी नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे भी ऑप्शन नहीं है। अभी अगर हम सेटिंग पर जाते हैं तो यहाँ पर भी कोई ऑप्शन नहीं है उसको अपडेट करने का, तो बस वो ऐसा ही रहेगा, ठीक है। अभी दोस्तों गैलेक्सी स्टोर का एक ऑप्शन है, तो गैलेक्सी स्टोर में भी हम चेकआउट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे भी मैंने पूरा चेक करके देखा है, तो ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम दोबारा से चेक करते हैं तो यहाँ पे भी ऑप्शन नहीं है। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नहीं है, तो हम अपडेट नहीं कर सकते। अभी हम जाएंगे सेटिंग ऐप्स के अंदर पे, उसके बाद कैमरा ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और उस ऐप को जो है यहाँ पे, अ, रीसेट करेंगे, ठीक है। स्टोरेज ऑप्शन पर जाना है एंड then clear data पर क्लिक करना है और डेटा को क्लियर कर देना है। जैसे दोस्तों इसका डेटा क्लियर होगा आप इसके जो परमिशन है उनको अलाउ कीजिए, ठीक है। सारे परमिशन आपका अलाउ कर दीजिए। सारे परमिशन अलाउ करने के बाद दोस्तों आप डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए, चेक करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। कई बार दोस्तों इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो एक बार मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, क्योंकि दोस्तों मोबाइल पे अगर कोई बग आ जाते हैं उसके वजह से आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों हो सकते है सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर को अपडेट करें एंड देन दोस्तों चेक करके देखें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर आपको दोबारा से प्रॉब्लम आते हैं तो आप फैक्ट्री रीसेट के लिए भी जा सकते हैं, वो आपको जनरल मैनेजमेंट रीसेट के ऑप्शन पे मिल जाएगा। फैक्ट्री रीसेट भी अगर आप जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, लेकिन उससे जाने से अच्छा आप कोई कैमरा ऐप यहाँ से आप इंस्टॉल कर लें, ठीक है। कोई कैमरा ऐप आप यहाँ से इंस्टॉल कर लें और उसको आप दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कोई दिक्कतें आपको नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों अगर हम फैक्ट्री रीसेट करते हैं तो हमारे सारे डेटा जो है क्लियर हो जाते हैं और कई द, कई सारे दिक्कतें आ जाते हैं, ठीक है। कोई इंपॉर्टेंट फाइल्स अगर हम भूल जाते हैं उसको सेव करना तो डिलीट हो जाते हैं। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर ये ऑप्शन बता रहा हूँ, लेकिन दोस्तों ये आपके ऊपर में डिपेंड करते हैं। अगर आपको फैक्ट्री रीसेट करना है कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ऐप प्रीफर्ड करते हैं थर्ड पार्टी एप्लीकेशन तो आप वो भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ही दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर पाओगे। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.